आज मैं आपको वह वोकेब दिरव मात्र एक 25 एक 25 वोकेब रट लिया ना याद कर लिया ना तो आपको इंगलिस बोलने में समझने बहुत आसानी होगा हमने चुन-चुन करके खोज करके ऐसे वर्ट दिये हैं कि आपको वोकेब याद करवा दूँ और एक फोटो देख इमेज करके मतलब मेथड ओफ विजॉलाइजेशन यानि कि अगर विजॉलाइज करके अगर आपको वोकेब याद करा दूँ तो बड़ा मजाएगा वोकेब जलने से पहले मैं बतादूं आप मुझे बात करना चाहते हों हर बच्चा कहता है आपसे बात करना है फोर नंबर दीजिए अपना नंबर दीए बात इसीत कौँ आए तो देखिए बीच वाला नंबर एक पूरा ले ना हो कुछ भी काम यह नंबर पे आप मुझसे बात कर सकते हो यह नंबर से आपको जो चीज़ बात करना हो जहां डिले हो एक बार अगर नंबर लगने में दिक्कत हो रहा हो तो इंतजार कर लो अगर और भी परसानी हो तो यहां भी नंबर दे दिया गया है यहां भी फोन नंबर है यहां भी फोन नंबर है आप स्क्रिन सोट ले लिजे इस सारे नंबर का हम इन इतने नंबर ले कहीं तो लगेगा तो जहां मन करे वहां कॉल करो कोई न कोई नमबर पे तो फोन लगेगा वहां भात हो च्छाद और ये होगा सबका Maaster No. इन सारे पे जायगा ने जरूर पहुँचेगा क्योंकि ये Master No. है ये Number Main No. है ये Number IBR No. है इस नंबर पर बात होना ही होना ठाया बात है तो ये नंबर आप लिक लीजे 1090936964 ये नंबर बात करने का नंबर है कोई परसानी हो admission नहीं हो रहा हो class नहीं चल रहा हो कोई परसानी हो app डाउनलोड नहीं क्या करानतिकारी app वहां से कोई दिक्कत हो रहा हो, तो ये नंबर आप याद करो, कॉल करो, और फिर अपनी परशानी को दूर करो, कोई परशानी हो तो, हमने जो प्रॉमिस किया, वो कैब का, याद करते हैं, देखो, हमने क्या का, method of visualization, यह visualize करो, हमने कहा, remedy, आप बोल चाल में परयोग करो, remedy क् इसका उपचार क्या है, remedy, उपचार ऐसी बनता है, खल में कुट करके, उदवाई बनाते हैं, तो क्या, इसका इसका इलाज क्या है, इसका उपचार क्या है, remedy क्या है, remedy बढ़ याद हुआ कर नहीं हुआ, remedy उपचार, यह photo के माध्यम से, इसको visualize करो, कि इलाज करते हैं, remedy च प्रेज भी हो गया मैं आपको ऐसा वर दे रहा हूं जो आज प्रचलन में है जो डे टूरी लाइफ में यूज होता है तो अगला अग्ला बड़ जली से क्रेप का मतलब बकवास अब देख़े क्या कर रहा है इसके साथ बकवास, सारा काम बकवास, सारा चीज बकवास, बेकार, तो बकवास और बेकार को क्रैप कहते हैं, ये कितना बड़िया वर्ड है, ये आजकल फैसन में वर्ड है, ये बड़ा यूज होता है क्रैप बकवास, ये फैसन वाले वर्ड हैं, बड़ा में यूज होते हैं, असेम् legit होना, सरमिंदा होना assembled खलाता है एक आध्यान है, assembled बोलना है आपको legit होना, अबड़े अराम से बोल रहा हूं कोई जल्दी वाला काम नहीं assembled, सरमिंदा, legit assembled, सरमिंदा, legit अगर देखो, especially अब word जो है न, especially में बहुतरह के word यहां पे साउंड आएगा, especially तुमसे बात करना है, connais तुमसे बात करना है, especially और जब मुझे बताना कमेंट करके especially का क्या मतलब होता है मुझे बताना, ठीक है, अगला बड होता है, why not, क्यों नहीं, आप बोलते हो न, why not, क्यों नहीं, तो आप देखो, यह इससे कह रहा है, क्यों नहीं, तो क्यों नहीं एक काम हो सकता है, why not, तो why not, वर्ड बोलते हैं, क्यों नहीं, कहीं बोलना हो, तो why not का प्रयोगा आप कर सकते हैं, why not, क्यों नहीं, मेरे सा दुराते रहिए, why not, ऐसा क्यों नहीं होगा, तो एक बार अगर दुराएंगे मेरे साथ नहीं, तो आपको बड़ा मजा आगा, याद हो जागा, why not, ऐसा क्यों नहीं, इस तरह से बोलोंगे, आपको मजा आएगा, अगर देखे, that's why, इसलिए, इसलिए मैं यह काम नहीं करता हो, that's why I don't do this well, so don't do, and why that's not, that's why, that's why, that's why, hugely, that's why he is busy, that's why I am going to market, that's why I am going to the market, that's why I amileen इसलिए मैं तुमने तुमसे मिलने आ रहा हूँ हो, तो जहाँ भी इसलिए बोलना हो, उसलिए मैं डालना हो, तो आप कहीं भी डाल सते हो, that's why, that's why, that's why, that's why, this is इसलिए वह यहां आ रहा है, that's why he is coming here, तो इस तरह से सन्ने साफ इसको यूज में ला सकते हैं, although हला की वले ही, यानि although, हला की वह गरीब है, फिर भी इमानदार है, although he is poor, है न, he is honest, तो although he is poor, yet he is honest, हला की वह गरीब है, फिर भी इमानदार है, तो although, हला की फिर भी, although की अस्तार पर चाहो, तो दो का पर्योग भी आप कर सकते हो, although या दो, दोनों का हिंदी होता है, हला की या फिर भी, although या दो, दोनों का हिंदी, फिर भी, या हला की, although, although he is not guilty, yet he is punished, although he was not guilty, yet तो आपको मिल गया, बेटा चैनल मेरा था, उसनों तो चोरी किया था, चैनल मेरा था, तो मेरा ही रहेगा, उसे उलोग किये, जो जैसा किया उसको दंगडित किया जा रहा है, तो इस तरह से काम होगा, आप चिंता बिल्कुल न करें, आप ध्यान दे, धर्मेंदर सरकाही DSL English Channel है था और रहेगा, बाकी आपको चिंता करने वरी कोई बात नहीं है, तो हमने कहा, ऑल दो या दो, हाला की फिर भी, तो हाला की या फिर भी का परियोग सा करते हैं, हाला की फिर भी, अगरा देखें, वर्ड यहां करता है, रिलाई, रिलाई का मतलब होता है, निर्भर होना, दूसरे पर निर्भर होते हैं, उसको रिलाई का परियोग करते हैं, जेखिए हैं, इस पर क्या है, निर्भर है, यह जो बच्ची है, अपने माँ पर निर्भर है, रिलाई होना है, रिलाई के तक सम अगला बद देखते हैं गौर से, consequence, consequence कहते है, नटीजा को, इसका result निकला, इसका नतीजा क्या है, परिनाम क्या हूं, इसका परिनाम क्या है, इसका result क्या है, consequently, consequently, एडफर भी होता है, consequently, परिनाम सरूप, consequently, he was sent to America, इसके परिनाम सरूप, उसे अमेरीका भीज दिया गया, Generally, बोलो मेंट साथ परणाम सुदूरा आते रहे यह कौन से क्वेंट। यह बहुत अच्छा vocab जो आज कल के use में है वही दे रहा हूँ. अंग्रेजी सिखना है तो vocab सिखो, अंग्रेजी बोलना चाहते हो, vocab सिखो, लिखना चाहते हो, vocab सिखो, जो चाहते हो, अंग्रेजी में सोचना चाहते हो वोकब सिखो, बिना वोकब का अंग्रेजी नहीं है वोकब लेरी ही वो चीज है जो आपके अंग्रेजी को स्ट्रॉंग बनाएगा आपके अंदर जनून ला देगा पागलपन छवा देगा, यानि सबसे पहले वोकब चाहिए ही चाहिए, तभी सिख पाओगे और सिखो यह क्यों नहीं, क्योंकि मैं सिखा करके ही छोड़ूँगा अगला क्या है अक्चुली, अक्चुली मतलब बास्तव में अक्चुली ना बात यह है अक्चुली ना, दरसल ना बात यह है priority क्या है उड़ना priority क्या है सफलता प्याना यानि आपकी priority क्या है मुझे बताना comment करके मैं आपका comment individual पढ़ता हूँ आपका priority क्या है मैं उजानना चाहता हूँ आप I.S. बनना चाहते हैं जज बनना चाहते हैं बनना चाहते है, income tax inspector बननना चाहते हैं, आपकी priority क्या है आप DSL सब्सक्राइब किया कि or not किया, आपका priority क्या है, आप DSL जॉइनिक कियाँ किया कि नहीं किया दूसतरा से आपको क्या priority है आपने करांईदिकारी अंग्लिट ऐप डाउनलोड किया आपका priority क्या है, तो priority मतलब प्राथमिक्ता, अलग रहा है, exhausted, exhausted क्या मतलब होता है, ठका हुआ, सक्तिहीन होना, exhausted हो गया, exhausted है, सक्तिहीन है, कमजोर हो गया, exhausted हो गया, exhausted है, सक्तिहीन, exhausted हो गया, मतलब सक्तिहीन, सक्ति कोई छिल लिया है, कोई नोच लिया है, सक्तिहीन हो गया, exhausted है, ठका हुआ है exhausted body है, सक्तिहीन हो गया exhausted है, rotten सरा हुआ देखो apple को, इस apple को देखो, यह न, यह apple है इस apple क्या है सरा हुआ apple मत पढ़ना इसको, इसको पढ़ना apple, कभी भी आप apple मत पढ़ना, apple पढ़ना इसका class मैंने पिछले वीडियो में दिया है कि आप किसी word को कैसे pronounce करें तो apple नहीं, apple apple यह गलत sound है, यह बला सही है apple कैसा है, rotten है rotten मतलब सरा हुआ यानि some of the apples are rotten यानि कुछ apples सरे हुए तो को सर गया है, क्या हो गया है सर गया है, apple कैसा है rotten है, rotten मतलब सरा हुआ, अब देखिए हापर क्या है super sister, यानि super sister मतलब होता है, अंध विस्वासी यानि कि किसी चीज़ पर भरोसा कर लेता है यानि किसी चीज़ पर बिल्ली रास्ता काट गई तो बिल्ली रास्ता काट गई तो क्या हो गया, अंध विस्वासी है super sister भी होता है, super sister तो इसका मतलब करना है अंद विस्वासी जो किसी जिम्हरोसा कर लेता है कहीं भी गयरास्ता काट ले बिल्ली तो आप सब आपको आता भी होगा आप जानते भी होंगे कसर्ण का मतलब होता है चिंता करना किसी का ध्यान रखना भी कसर्ण करना भी याद हो रहा है बोलो मिरे साथ कन्सर्ण मतलब चिंता करना, ध्यान रखना, अगला कहता है गोल, गोल क्या है आपका लक्ष, अब देखो यह जाना चाहरा है, यहाँ पर लक्ष क्या है, जाना है, पहुचना है, इसे ब्रेक को पाड़ दिया हमने, गोल पर जाना है, गोल लक्ष क्या है, गोल का मतलब लक्ष, यानि आपका अंतिम लक्ष क्या है, इस वीडियो को न देखो आराम से, आप घबराण ही सिखने के लक्ष से देखो, हमेशा कुछ कुछ कॉमेडी आपका टाइम बेस्ट होता है कॉमेडी नहीं देखना है, सिखना है हर दिन पढ़ना है, टोटल पहाई सिर्फ आसिखना है वोकाब, यह 25 वोकाब आप अगर डेली उस करोगे ना, तो आपको अनरजिया स्ट्रॉंग हो जाएगा, गोल का मतलब लक्ष बहुत आसान है, आपको आता होगा इंसोलेंट, इंसोलेंट वर्ड आता है आपको, इंसोलेंट करते है धीट को बिल्कुल यह असब्भ्य है, बत्तमीज है, इंसोलेंट है यह, असब्भ्य है, बत्तमीज है, इंसोलेंट यह, अगला बढ़ करता है, वील पाब, यह तो अब को पता होगा, वील पाबर इक्षा सकती, देखो यह आत्मा के पास वील पाबर है, बिल्कुल उठा लिया, द मेरे पास willpower इस काम को करने का इक्षा सकति है manuval high है संकल्प सकती है willpower मेरे पास जाँंगा willpower इक्षा सकती है प्रिटेंड का मतला होता है बहाना करना, बहाने मारना को pretend करते हैं, don't try to pretend, I don't want to listen to any kinds of pretend, यानि प्रिटेंस बहाना बाजी, मुझे बहाना बाजी नहीं चेलेगा, pretend नहीं सुनूगा मैं, pretend मतलब दिखावा करना, बहाना करना, दिखावा करना, प्रिटेंस कहते हैं, बहाने करनों को भी, मेरली कहते हैं, केवल, मात्र, यहनि केवल इत्तासा है, मात्र इत्तासा, केवल, मात्र, मेरली टेन स्टुडेंस आर अपसेंट, केवल दस बच्चे अपसेंट है, थोड़ा सा के लिए प्रियोग करते हैं, मेरली तेन स्टुडेंस आर अपसेंट, तो मेरली का प्रियोग कहां इंदय करते हैं only 10% only 10 people only five people वहां पर मेरले का प्रयों किया जाता है अगला बढ़ है Tendency Tendency कहते है जुकाब को आपका Tendency कैसा है जुकाब कैसा है प्रविर्थि कैसा है रुजहान कैसा है किसी जुकाब रुजहान को हम तेंदेंसी कहते है उसका Tendency खराब है उसका टेंडेंसी रुजहान खराब है टेंडेंसी कहते हैं रुजहाब को जुकाब को टेंडेंसी कहा जाता है बोलो मेरे साथ टेंडेंसी का मतलब जुकाब रुजहाब टेंडेंसी मनोबल उसको टेंडेंसी कहते हैं उसका जुकाब उस्तरह से बना हुआ है यह 25 वर्ड ना अंग्रेजी सिखा देगा, apparent कहते हैं, परतक्ष को, साफ, aspast, बिल्कुल clear, apparent है, बिल्कुल visible है, clear है, aspast है, को हम apparent कहते हैं, apparent मतलब clear, visible, aspast, को हम apparent कहते हैं, बोलो ना मेरे साथ, apparent मतलब visible और कि लिए refuse, refuse कर दिया, ना, ना, ये refuse कर दिया, ये cigarette के लिए offer कर रहा था, ये लड़की ने मना कर दि, कि ना, मैं इस cigarette नहीं पीती, refuse कर दिया, ना, किसी काम को करने से मना कर दिया, refuse कर दिया, नकार दिया, ये किसी चीज़ को आपने नकार दिया, मना कर दिया, refuse, इसको बीच में छोड़ना, इसको पूरा का पूरा दिखना है, बार बार सुना है, क्यूरियस देखरो कितना उत्सुक है क्यूरियस है जानने के लिए बेचैन है उत्सुक है क्यूरियस लर्निंग बेचैन है जानने को तो किस चीज को जानने की अभिलासी को क्यूरियस कहते हैं आप किसीज को जानना चाहते हैं क्यूरियस मतलब अंदर से गहन इक्षा है जान करना, क्यों करना नहीं, क्योंकि इसमें साराचेज फ्री है, आपको वोकैब इसमें फ्रीति मिलेगा, वोकैब मिलेगा, आपको मैं भी बॉल दे रहाऊ है, गर्फा माता है, इसके साथ उस नंबर पे कॉल करो, जो नंबर चल रहा है, इस नंबर पे कॉल करो, आपको मुझसे बात ही हो जाएगी, कोई परशानी हो, तो मुझसे मिलो, लेकिन अप का है, करांतिकारी इंगलिस अप, इसको डाउनलोड करिए, और डाउनलोड करके ज़रूर पढ़ने का प्रास है, तो यह हर चीज़ आप देखें, और कोई दिक्कत हो, तो बात करें, फिर मैं मिलता हूँ आप से, अगले वीडियो में, आप सो का बहुत दो धन्यवाद, थैंकि बेरिमर्च, आए दोस्तों, जानते हैं कांतिकारी इंगलिस अप कैसे डाउनलोड किया जाए, कांतिकार अगले इंगलिस अप पर क्लिक करें, उसके बाद इंस्टल पर क्लिक करें, इंस्टल पर क्लिक करने के बाद आपके डाउनलोड होने तक पर्दिक्शा करें, ग्रांतिकारी इंग्लिस एप डाउनलोड भूरने के बाद ओपेन पर क्लिक करें ग्रांतिकारी इंग्लिस ओपेन करने पर पुछ ऐसा दिखाई देगा नेक्स्ट पर क्लिक किजिए अपना मुबाइल नमबर एंटर करें और जॉन फॉन फॉन फ्री पर क्लिक करें आपके फोन में एक ओटी प्याया होगा उसे इंटर करें अलाव पर क्लिक करें और प्रांतिकारी इंग्लिस एप पर आपका स्वागत है विल्कम टू कार्टिकारी इंग्लिस एप आप से संबलकर किसी भी तरह की समस्या के समधान के लिए आप हमारी इमेल टीम डीसल पर मेल खर सकते हैं यानि चीदिये गए फोन नमबर को क्ल कर सकते हैं कर दो कर दो कर दो